हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम लोग Veg Kofte बनाएंगे जो आपको नॉन वेज जैसा फील होगा, चिकन जैसा फील होगा। बहुत अच्छी रेसिपी है, मज़ा आ जाएगा और रेस्टोरेंट जैसा आपको ये फ्लेवर देगी, ये मेरी गारंटी है। अब ये किस चीज़ की बनेगी, कैसी बनेगी, तो ये तो आपको video देखने पे ही पता चलेगा कि ये क्या चीज़ की बनेगी। तो चलिए बनाते हैं ये कोफ्ते। कोफ्ते बनाने के लिए सोयाबीन है, जिसे मैंने एक कप सोयाबीन है, कप अगर ग्राम में देखेंगे 60-70 ग्राम सोयाबीन होगा। और इसे मैंने आधे घंटे ठंडे पानी में भिगो लिया था और पानी निचोड़ लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके मिक्सर में डालेंगे, मिक्सर जार में, और इसका एक दरदरा सा, ये देख लीजिए, एक ऐसा आ, मतलब इसे पीस लेना है दरदरा सा, ठीक है। अब कुछ हम इसमें ऐड करेंगे जिसमें है दो बॉयल आलू, बॉयल आलू है, कद्दूकस करके आपको अच्छी तरह इसमें डालना है। उसके बाद हम इसमें फ्लेवर के लिए ऐड कर देंगे आ, हरी मिर्च तीन से चार आपको ऐड कर देनी है। उसके बाद ऐड करना है आपको प्याज, लगभग तीन बड़े चम्मच आपको प्याज ऐड कर देने हैं। बाकी के प्याज हम आगे इस्तेमाल करेंगे, फिलहाल तीन चम्मच। हरा धनिया एक चम्मच की जितना आपको ऐड कर देना है, चॉप किया हुआ। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देना है इसमें आपको। साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। बेसन ऐड करना है, बेसन चार बड़े चम्मच आपको डालने हैं। अब देखिए बेसन की क्वांटिटी फिक्स नहीं है, इसे आप अच्छी तरह मिलाइएगा। ये एक डो जैसा तैयार, हाथों में आपके बॉल बन जाने चाहिए, ऐसा डो, डो तैयार करना है। अगर आपको लगे कि बेसन थोड़ा और डालना चाहिए तो एक आधा चम्मच और बेसन ऐड कर लीजिएगा। अब हाथ को एक बार वॉश कर लेना है और इसमें छोटे-छोटे बॉल्स बना लेने हैं। आपको साइज आप देख सकते हैं, बट गुलाब जामुन जितने छोटे वाले रहते हैं ना, उतने साइज़ के मैंने बॉल्स बनाए हैं। ये सारे बॉल्स आपको प्रिपेयर कर लेने हैं पहले। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे डीप फ्राई करेंगे। अब देखिए काम की बात यह है कि अगर बॉल डालने के बाद फट रहे हैं ये, तो इसमें आप एक चम्मच मैदा ऐड कर लीजिएगा। अगर नहीं कुछ है तो बस डन डना डन डन, लेकिन फट रहे हैं तो मैदा ऐड कर लीजिएगा। अलट पलट के जैसे गुलाब जामुन हम पकाते हैं ना, चलाते हुए आपको इसे डीप फ्राई करना है एकदम गोल्डन होने तक। आप देख रहे हैं बढ़िया सा कलर आ गया। कोफ्ते तैयार हैं। अब हम ग्रेवी की शुरुआत कर रहे हैं, ग्रेवी की तैयारी। तो तीन बड़े चम्मच ऑयल, जीरा डाल देना है आपको चौथाई चम्मच भर के। साथ ही साथ जो हमने प्याज चॉप किए हुए मैंने दिखाए थे ना, तो तीन बड़े प्याज चॉप करके आपको इसमें डाल देने हैं। और प्याज को आपको भूनना है। अब भूनना कितना है, आ, ये ऑलमोस्ट गोल्डन ब्राउन जैसा हो जाना चाहिए, हल्का सा ललाइटी देखिए ऐसा हो जाना चाहिए, इतना आपको भूनना है। चम्मच भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट आपको ऐड कर देना है, मतलब वन टेबल स्पून के जितना अदरक और लहसुन का पेस्ट। फिर हम एक मिनट पकाएंगे अदरक लहसुन के पेस्ट डालने के बाद। फिर हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर या दो छोटे साइज़ के टमाटर। थोड़ा पानी ऐड कर देंगे, मसाले भूनने में हमें इजी होगी। तो अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार ग्रेवी में।
साथ ही साथ आधा बड़ा चम्मच हम आ, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच आपको भर के डाल देना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर जो कि है एक चम्मच के जितना। लाल मिर्च भी ना आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। चौथाई चम्मच डाल देंगे हम हल्दी पाउडर। अब डालेंगे इसमें हम जीरा पाउडर, ये भी आपको एक चम्मच के जितना जीरा पाउडर डालना है और मसालों को हमें भूनना है। अब मुझे लग रहा है कि थोड़ा ड्राई हो चुका है तो इसमें हम ना थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे ताकि हमें मसाले भूनने में आसानी हो। तो थोड़ा सा पानी आपको ऐड कर लेना है लगभग आधा कप के जितना, और आधा कप के जितना पानी ऐड करेंगे और फिर से हम मसालों को पकाएंगे। मसालों को कम से कम 10 मिनट तक पकाना है, एकदम पेस्ट जैसा हो जाना चाहिए, कलर उसका डार्क हो जाना चाहिए और ऊपर ऑयल आ जाना चाहिए, इतना पकाना है मसालों को। जब मसाले पक जाए तो कसूरी मेथी ऐसे हम हाथों से क्रश करके एक चम्मच डाल देंगे। पानी हम डालेंगे इसमें लगभग आधा लीटर के जितना पानी ऐड करना है। याद रखिएगा पानी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करिएगा क्योंकि जब हम कोफ्ते इसमें ऐड करेंगे ना तो जो पानी है वो सोक कर लेगा, कोफ्ता जो है पानी सोक कर लेगा, ठीक है। एक बॉयल आने के बाद ग्रेवी में हम ये कोफ्ते एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। सारे कोफ्ते आपको डाल देना है और इसे अच्छी तरह आपको हल्के हाथ से मिला लेना है। एक्चुअली कोफ्ते जो हैं वो ग्रेवी में डालते समय ना नाजुक हो जाते हैं डालने के बाद, तो इसीलिए हल्के हाथ से, ठीक है। अब ढक दीजिएगा, एक बॉयल आने दीजिएगा, ज़्यादा पकाना नहीं है। एक बॉयल आने लगे ढक्कन हटा देना है, अच्छी तरह मिला लेना है, गैस बंद कर देना है। एक बॉयल, ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, एक बॉयल आ जाए बस ढक्कन हटा देना है। ऊपर से थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे। और ज़्यादा अगर पकाएंगे तो कोफ्ते फट जाएंगे, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ बस एक बॉयल। हमारा जो कोफ्ता बनके तैयार है, Veg Kofte ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, घर में सबने ठूँस ठूँस के खाया है ये और बहुत खुश भी हुए हैं। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। कल फिर मिलूंगा बारह बज के बीस मिनट पे। Thank you so much और सब्सक्राइब कर।